नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। बसपा सांसद अफजल अंसारी और घोसी से सांसद अतुल राय के खिलाफ प्रशासन का एक्शन जारी है। दोनों की प्रॉपर्टी सीज होने के बाद उनके खेतों को भी कुर्क कर लिया गया है। अब खेतों में उगाई गई फसल को भी प्रशासन ने बेच दिया। राजस्व विभाग ने दोनों के खेतों में लगी फसलों को नीलाम किया है। नीलामी की कार्रवाई नीलामी अधिकारी नायब तहसीलदार विश्राम यादव की मौजूदगी में संपन्न की गई। देखिए रिपोर्ट। दोनों सांसदों की कुल 8 गांवों में खेती योग्य जमीनों को सीज किया गया था। इनमें लगभग 10 हेक्टेयर खड़ी धान की फसल भी शामिल थी, जिसकी नीलामी के लिए कुल 10 आवेदन हासिल हुए थे। इनमें से कुल 8 लोगों ने नीलामी प्रक्रिया में शामिल होते हुए बोली लगाई। 10 हेक्टेयर में बोई गई फसलों की कीमत 5 लाख से ज्यादा सरकार ने निर्धारित की। वहीं नीलामी के बाद कुल 5 लाख रुपए राजस्व विभाग को हासिल हुआ। सीज की गई प्रॉपर्टी भानवर कोल ब्लॉक क्षेत्र के माचा, धनेठा, खरडिया, आमी, चक भागो, सुमेडिया, बहोरा, वाजिदपुर में है। सबसे ज्यादा बोली मचा गांव के आराजी संख्या 54 के लिए लगी। ये प्रॉपर्टी बीएसपी सांसद अफजल अंसारी की बताई जा रही है। इसे लेकर सुखढेरा के रहने वाले राधेश्याम सिंह ने 1,59,800 की बोली लगाई। आपको बता दें कि न्यायालय जिला अधिकारी और न्यायालय पुलिस आयुक्त कमिश्नरेट वाराणसी के निर्देश के क्रम में कुर्क की गई भूमि पर लगी फसलों की नीलामी कराई गई है। इस प्रक्रिया को संपन्न कराने के लिए मौके पर क्षेत्रीय लेखपाल के अलावा कोतवाली पुलिस मौजूद रही। अब इस अतुल राय का थोड़ा ट्रैक रिकॉर्ड भी देख लीजिए। साल 2000 में माफिया मुख्तार अंसारी के संपर्क में आकर अतुल राय ने ठेका, मोबाइल टावर में तेल सप्लाई, PWUD के ठेके सहित जमीन के धंधे में खूब हाथ आजमाया और मुख्तार का सिर पर हाथ होने के चलते उसकी जरायम जगत में गहरी पेट भी बन गई। हाल ये था कि बनारस से लेकर गाजीपुर तक किसे कौन सा काम करना है ये अतुल राय तय करता था। समय का चक्र बदला और धीरे धीरे अतुल की महत्वाकांक्षाएं भी बढ़ती गई और वो राजनीति में उतर आए। 2017 में बसपा के टिकट पर जमानिया विधानसभा का चुनाव लड़ा और हार गया। हालांकि इस चुनाव से भूमिहार नेता के रूप में उभरे अतुल राय को 2 साल बाद ही बसपा ने 2019 लोकसभा चुनाव में मऊ के घोसी सीट से उम्मीदवार बनाया और अतुल राय ने पहली बार में ही जीत दर्ज की।
लेकिन जैसे ही ये दोनों संसद में पहुंचे, समय का चक्र एक बार फिर बदल गया और ये योगी सरकार की रडार में आ गए। इनके गुनाहों की फेहरिस्त लंबी है, 2 दर्जन से ज्यादा मुकदमे इन पर चल रहे हैं, जिससे साबित होता है कि ऐसा कोई अपराध नहीं जो इन्होंने ना किया हो। लेकिन आज ये लोग अपने पापों को भुगत रहे हैं और जेल में खिचड़ी खा रहे हैं और उम्मीद ऐसी है कि आगे भी खाते ही रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।